दोस्तों, आज डीआरडीओ की तरफ से एक ऐसी मिसाइल का परीक्षण किया गया है जिसको भारत ने स्पेशली चाइना के एस फोर हंड्रेड डिफेंस सिस्टम को तबाह करने के लिए बनाया है। दरअसल आज डीआरडीओ की तरफ से रुद्रम टू मिसाइल का परीक्षण किया गया है। डीआरडीओ की तरफ से पहले भी रुद्रम टू मिसाइल के परीक्षण किए गए हैं, लेकिन उस समय डीआरडीओ की तरफ से खुलकर नहीं बताया जाता था कि हमने रुद्रम टू मिसाइल का परीक्षण किया है। लेकिन आज डीआरडीओ की तरफ से खुलकर बताया गया है कि हमने रुद्रम टू मिसाइल का सफल परीक्षण कर लिया है और जितने भी पैरामीटर इस परीक्षण के दौरान हमने रुद्रम टू मिसाइल को दिए थे, हमारी रुद्रम टू मिसाइल ने 100% एक्यूरेसी के साथ सभी पैरामीटर को अचीव किया है। रुद्रम टू मिसाइल की बात की जाए तो इस मिसाइल के डीआरडीओ की तरफ से दो अलग-अलग वर्जन बनाए जा रहे हैं। पहला वर्जन तो एंटी रेडिएशन वर्जन होने वाला है और दूसरा वर्जन ग्राउंड अटैक वर्जन होने वाला है। हमारी रुद्रम टू मिसाइल की रेंज 300 किलोमीटर के आसपास होने वाली है और इस मिसाइल का जो एंटी रेडिएशन वर्जन होने वाला है उसमें पैसिव होमिंग सीकर का इस्तेमाल किया जाएगा। इसका फायदा हमको यह होगा कि जब भी हमारे फाइटर जेट दुश्मन देश के ऊपर बमबारी करने के लिए उड़ान भरेंगे और दुश्मन देश की तरफ से अपने डिफेंस सिस्टमों को एक्टिवेट कर दिया जाएगा, उस समय जो दुश्मन देश के डिफेंस सिस्टम से फ्रीक्वेंसी निकलेगी उसी फ्रीक्वेंसी का हमारा ये पैसिव होमिंग सीकर पता लगाएगा और उसके बाद हमारी मिसाइल दुश्मन देश के डिफेंस सिस्टम से जाकर टकरा जाएगी। रुद्रम टू मिसाइल के अंदर जो दूसरा सीकर लगा होगा वो इमेजिंग इंफ्रारेड सीकर लगा होगा, जिसका फायदा हमको यह होगा कि अगर दुश्मन देश की तरफ से अपने डिफेंस सिस्टम को बंद भी कर लिया जाता है तो फिर भी हमारी रुद्रम टू मिसाइल दुश्मन देश के डिफेंस सिस्टम का पता लगाकर उसको तबाह कर देगी। रुद्रम टू मिसाइल के जो एंटी रेडिएशन वर्जन होने वाला है उसके अंदर हम 155 किलोग्राम तक के वॉरहेड को लगा सकेंगे। रुद्रम टू मिसाइल का जो ग्राउंड अटैक वर्जन होने वाला है उसके अंदर हम एक ही सीकर का इस्तेमाल करने वाले हैं और इस मिसाइल की रेंज भी 300 किलोमीटर ही होने वाली है। यानी हमारी रुद्रम टू मिसाइल हमारी ब्रह्मोस मिसाइल जितनी ही शक्तिशाली होने वाली है। लेकिन हमारी रुद्रम टू मिसाइल की खास बात यह होगी कि ये ब्रह्मोस से कीमत में काफी ज्यादा सस्ती होगी। डीआरडीओ की तरफ से रुद्रम सीरीज की मिसाइल का एक और वर्जन बनाया जा रहा है जिसकी रेंज 600 किलोमीटर होने वाली है और इस मिसाइल को हम रुद्रम थ्री के नाम से जानने वाले हैं। इस समय डीआरडीओ की तरफ से रुद्रम थ्री मिसाइल को भी बनाकर तैयार कर लिया गया है, लेकिन अभी इस मिसाइल के परि-, कुछ परीक्षण बचे हुए हैं। इस समय अगर रुद्रम मिसाइल और ब्रह्मोस मिसाइल का कंपैरिजन किया जाए तो जिस समय हम ब्रह्मोस मिसाइल को फायर करते हैं, जब से लेकर टारगेट को हिट करने तक हमारे ब्रह्मोस मिसाइल का इंजन लगातार चालू रहता है, जिसका फायदा हमको ये होता है कि हमारी ब्रह्मोस मिसाइल काफी आसानी से मैन्यूवरेबल कर सकती है, यानी कि हमारी ब्रह्मोस मिसाइल काफी आसानी से हवा में अपनी पोजीशन को बदल सकती है। वहीं पर जो हमारी रुद्रम मिसाइल होगी वो इतनी ज्यादा मैन्यूवरेबल नहीं होगी।
इस समय भारत की तरफ से ये प्लानिंग की जा रही है कि हम अपनी रुद्रम मिसाइल को सुखोई 30 एमकेआई और मिराज 2000 फाइटर जेट में लगाएंगे। फ्यूचर में हम अपनी इस रुद्रम टू मिसाइल को अपने तेजस फाइटर जेट में भी लगाने वाले हैं। हमारी इस रुद्रम मिसाइल की रफ्तार पाँच दशमलव पाँच मैक होगी, यानी कि हमारी ये मिसाइल हाइपरसोनिक होगी। और उम्मीद इस बात की की जा रही है कि रुद्रम टू मिसाइल को इस साल के अंत में या फिर अगले साल की शुरुआत में सेना में भी शामिल कर लिया जाएगा। रुद्रम टू मिसाइल के आ जाने के बाद हमारी फायर पावर कई गुना तक बढ़ जाएगी।